Welcome viewers, Anis Farooqui prime time की एक एपिसोड लेकर और डिफरेंट टॉपिक्स लेकर आज आपके सामने पेश है, जिसमें हम आज कुछ बातें करेंगे। ज़ाहिर है करंट अफेयर्स में दिन ब दिन चेंजेस आती हैं, नई नई ख़बरें आती हैं, कुछ ख़बरें मंज़र आम पे होती हैं और कुछ पस मंज़र में होती हैं, यानी कि कुछ अंदरूनी ख़बरें होती हैं और उसकी कोई तस्दीक नहीं होती, कोई बावसूख ज़राए से हमें इत्तला तो मिल जाती है लेकिन उसकी मुसद्दिक़ा इत्तला नहीं मिल पाती। उसके अलावा जो क़यास आराइयों का एक बाज़ार गर्म रहता है पाकिस्तान में, दुनिया में, उस पर भी कुछ गुफ्तगू होगी। साथ साथ हिंदुस्तान में चीन के जो मामलात हैं उसको उसको लेके बातचीत करेंगे। बहुत सारी बातें हैं। कुलभूषण यादव यादव का जो मसला है वो क्या है, वो असल बात क्या है, इस पर बात करेंगे। स्टूडियो में ताहिर असलम गोरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, welcome करते हैं ताहिर साहब। बात शुरू करूंगा मैं आज पाकिस्तान में एक जो कि रियासत है जहाँ पे जिन्ना साहब ने कहा था कि यहाँ पे सबको मज़हब की आज़ादी है, जो भी यहाँ पे रहता है, हिंदू, सिख, ईसाई, जितने भी मज़ाहिब हैं, जितने भी मसालिक हैं, जितनी भी नस्लें हैं, जितनी भी ज़बानें हैं, सबको आज़ादी है, एक आज़ाद मुल्क है और उसमें आप जाके प्रैक्टिस करें। पाकिस्तान के इस्लामाबाद में एक मंदिर बनने पे एक तूफ़ान उठ खड़ा होता है, इसको आप कैसा बताएंगे?
देखिए, बात यह है कि जिन्ना साहब की इस बात को बहुत कोट किया जाता है कि जो उन्होंने कहा था कि you are free to go to your religious places, लेकिन ख़ुद जिन्ना साहब ने जो मुल्क बनाया था वो रिलीजियस डिवाइड की बेस पे बनाया था, टू नेशन थ्योरी पे बनाया था।
यप जी,
बड़ी हैरत होती है हाँ, कि मतलब वो मतलब मैं तो एक ही कौम हूँ, मैं कोई मुसलमान होने की वजह से अलग कौम नहीं हूँ, ठीक है, वो तो एक फेथ है, कौम तो मैं हिंदुस्तानी हूँ, चाहे पाकिस्तान अलग से कंट्री है, बांग्लादेश अलग से कंट्री है, हम सब हिंदुस्तानी हैं जैसे सब यूरोपियन होते हैं।
दो दो कौमी नज़रिया, नहीं हो सकता, जी, जी, जी। जी,
तो वो चूँकि कन्फ्यूजन ही हमारी असास में बैठी हुई है। अच्छा, वो बेचारी जो पाकिस्तान में रहने वाली कोट अन कोट माइनॉरिटीज़ हैं, मैं चूँकि माइनॉरिटी का वर्ड पसंद नहीं करता इसलिए मैं कोट अन कोट कहता हूँ।
जी, बिल्कुल,
मुझे कोई कनाडा में कहे तो माइनॉरिटी हो तो मुझे नहीं अच्छा लगता, चूँकि चूँकि हम इक्वल हैं।
कोई है नहीं यहाँ पे जी,
वैसे कनाडा में भी ये लफ्ज़ बरतते हैं और हमारे अपने लोग ज़्यादा बरतते हैं, अच्छा नहीं लगता मुझे, ठीक है, तो मतलब we all are equal citizens, that's the way it should be in in Pakistan, in India.
बढ़ते जी, वो अपने आप को खुद उसमें शामिल कर लेते हैं, वो अलग बात है। Yep. Ji ji,
India में तो सब इक्वल सिटीजन्स हैं।
जी,
अब प्रोपेगेंडा आप जितना मर्जी खिलाफ करते फिरें इंडिया के खिलाफ, वो एक अलग बात है।
जी, वो अलग बात है।
अच्छा, अब पाकिस्तान की जो ग्राउंड रियलिटी है वो अनफॉर्चुनेटली ये है कि मुझे, मैं अक्सर कहता हूँ कि पाकिस्तान में कोई दो तीन चार पाँच कोई इतने मंदिर इतने गुरुद्वारे दिखावे के लिए छोड़े।
हम्म।
लोग कहते हैं जी आप गलत कहते हैं, कैसे तोड़े, ये तो नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
मैं दावे से कहता हूँ, देखिए, राम की धरती, बाबा नानक की धरती, पूरा पाकिस्तान, ठीक है ना।
जी। जी।
अब वो उस धरती में कैसे मुमकिन है कि हर दूसरी गली में मंदिर और गुरुद्वारा ना हो?
जी जी।
ये जो बड़े बड़े मंदिर हैं, गुरुद्वारे हैं, उनमें से कुछ आई वॉश के लिए रख छोड़े हैं, ठीक है।
जी जी जी।
लेकिन जैसे मस्जिदें होती हैं छोटी छोटी जगह जगह मंदिर गुरुद्वारे नेचुरल है, जो जो भी कम्युनिटी जहाँ कहीं रहती है उसी अंदाज के साथ रहती है।
जी, ऐसे ही जगह जगह पे, कोने कोने पे। जी। जी।
आप कनाडा में देख लीजिए, जो यहाँ पर पुरानी सेटलर कम्युनिटीज़ हैं, डाउनटाउन किसी शहर के डाउनटाउन में चले जाइए, आपको छोटे छोटे चर्च नज़र आएंगे।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये एक नेचुरल है। तो वो मंदिर और गुरुद्वारे कहाँ गए? मैंने तो अपने बचपन में लाहौर और कसूर, जिनको मैं ज़्यादा जानता हूँ, वहाँ पे मंदिरों के आसार तक मिटा दिए गए।
हम्म।
बदकिस्मती से मंदिरों में गुरुद्वारों के कुछ के आसार बाकी हैं, वहाँ पे गाय और बकरियां चरने के लिए बिठा दी।
हम्म। बिल्कुल।
फिर आहिस्ता आहिस्ता कब्जा ग्रुप वालों ने कब्जा करके वो मुकम्मल मलियामेट कर दिया।
हम्म।
ये तो है जी।
आप तो बात कर रहे हैं कि फ़िज़िकल स्ट्रक्चर की। ताहिर भाई, मैं आपको एक बड़े मज़े की बात बताऊँ, आप बात कर रहे हैं एक बड़ा फ़िज़िकल स्ट्रक्चर है, उसको उसका नामो निशान मिटा दिया। यहाँ पे जो तारीख़ी कदीमी जो नाम थे सड़कों के, गलियों के, बाज़ारों के, उन सब को भी जो उनकी तारीख़ी हैसियत को ख़त्म करके उसको गज़नवी और अब्दालवी और इस्लामी और अफ़गानवी नामों पे डाल दिया और जो असल उसकी हकीकत थी उसको ख़त्म कर दिया गया। यानी कि वो सिर्फ ये नहीं कि फ़िज़िकली उसको, बल्कि हर तरह से ज़हनी तौर पे, फ़िक्री तौर पे भी उसको ख़त्म कर दिया गया। ये सोच थी कि ये पाकिस्तान अब शायद एक ही नेशन, यानी कि वन नेशन इस्लाम के लिए बनाए।
हाँ, वो वन नेशन इस्लाम के अंदर भी बहुत सारी नेशन हैं।
फिर उसके अंदर बहत्तर फ़िरके और बन गए।
हाँ, बहत्तर फ़िरके हैं और हर फ़िरके के अंदर अपने कोई बहत्तर बहत्तर शेड्स हैं, ठीक है।
<laughs> जी जी।
तो ये कभी भी असल में चक्कर ये होता है कि कोई भी आइडियोलॉजी हो, रिलीजन हो, थियोलॉजी हो, वो एक फेथ क्लब होता है।
तो ये मंदिर की कहानी जो है, ये आप क्या देख कैसे देख रहे हैं इसको? ये क्या एक बनना जा रहा है, हुकूमत पाकिस्तान ने उसकी ज़मीन अलॉट की, उसके लिए फ़ंड्स एलोकेट किए, अब उस पर जो है कंट्रोवर्सी शुरू कर दी गई है।
देखिए मंदिर की अब कंट्रोवर्सी जब से ये ऐलान सामने आया, मंजर आम पर आया, तो कुछ ग्रोहों ने बातचीत शुरू कर दी।
जी।
यहाँ से कनाडा से एक आदमी गया, उसने वीडियो में कहा जी मैं कनाडा से आया हूँ, मंदिर तोड़ने के लिए आया हूँ।
जी जी जी।
अमेरिका के व्हाट्सएप ग्रुप्स में से मैंने कल ही अपने शो में एक वो दिखाया था स्क्रीनशॉट, दर्जनों हैं।
जी। जी।
वो ये कहते हैं कि क्यों भाई दर्जन, वो कहते हैं ये पाकिस्तान की सलामती के लिए ख़तरा है।
हम हम बनने नहीं देंगे। अच्छा अच्छा।
वो कहते हैं ख़ास तौर पर इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद में जो मंदिर बने तो वो तो इस्लाम के लिए भी ख़तरा है, वो ये लफ्ज़ बढ़ते हैं, और पाकिस्तान के लिए भी ख़तरा है, ठीक है।
अच्छा। अच्छा। वेरी गुड।
और फिर वो उसको मतलब अजीबो गरीब तौजीहात देंगे, कभी इंडिया के सी ए के साथ जोड़ देंगे, हालांकि सी ए की समझना इंडिया में विरोध करने वालों को आई ना, पाकिस्तान को पता चला कि सी ए एक्चुअली है ही क्या, एक ह्यूमेन लॉ था।
हम्म। जी। है क्या? जी। जी।
और एक्ट जिसमें जो परसिक्यूटेड लोग हैं उनको जब वो उनको हम भारत की सिटीजनशिप देंगे अगर वो आना चाहेंगे।
सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट जी। बिल्कुल।
फिर वो कहते हैं जी पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं उनका क्यों जिक्र नहीं किया, बड़ी डिस्क्रिमिनेशन हो गई, तो फिर पाकिस्तान ख़त्म कर दें।
जी। हाँ।
अगर वो टू नेशन की बेस पर तो वो खुद ही अलग हुए थे,
जी, अब उनको कहाँ जाना है?
अब वो कहते हैं जी नहीं हमें भी अब इंडिया का हिस्सा बना लें, तो फिर ये बाउंड्री ख़त्म कर दें।
जी।
आप कहें जी गलती हो गई, जो जो अल्ताफ़ भाई कहते हैं दिल से कि भाई ये वाकई हो गया था।
हम्म हम्म हम्म। ब्लंडर।
चलिए जी, अब मैं समझता हूँ कि दुनिया में ब्लंडर होते हैं, बहुत सारी नई रियासतें बनती हैं।
होते हैं। हाँ।
अभी यूगोस्लाविया अभी हाल ही की बात है, तीन मुल्क उससे निकले, बहुत सारी बनते हैं।
सौ फ़ीसद सौ फ़ीसद कोई खुश नहीं होता।
हाँ, वो सब सब ठीक है, लेकिन बात ये है कि आप एक ब्लंडर हो गया, आप मूव ऑन करें ना, आप उसको अपनी बुनियाद बना के बैठ जाएं कि नहीं जी हमने इस बेस पे ये कंट्री बनाया था, अब मंदिर नहीं बनने देंगे।
हम्म। ठीक है, तो बनने देंगे नहीं देंगे?
देखिए, गवर्नमेंट आई वॉश के तौर पर चाह रही है, अपने इमेज बेहतर करने की खातिर चाह रही है कि मंदिर बने, क्योंकि अब उनके ऊपर इतना क्रिटिसिज्म भी आ रहा है ना।
ठीक है।
अब जिस तरह बच छोटे छोटे बच्चों के वो वीडियो आ रहे हैं कि हम हर हिंदू को चुन चुन के मारेंगे, शर्म होती आती है देख के कि वो जी
जी। अच्छा, मैं आपको एक बात बता दूं, मंदिर बनने के इतने ही चांसेस हैं जितने कि कुलभूषण यादव को आज़ाद कर दें, यानी कि ज़ीरो परसेंट। ये अब नहीं बनेगा, इसलिए कि इसको रेफ़र कर दिया गया है इस्लामी नज़रियाती आइडियोलॉजिकल काउंसिल की तरफ। वो ये डिसाइड करेगा। सवाल ये नहीं पैदा हो रहा कि मंदिर बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए। आपको बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल बताता हूँ। सवाल ये पैदा हो रहा है कि पाकिस्तान के बजट का पैसा मंदिर में लगाना जायज़ है कि नाजायज़,
ये ये बहस कर रहे हैं ना वो तो मतलब कितने शर्म की बात है भाई।
ये बहस हो रही है। जी।
पाकिस्तान की जो इकॉनमी है या जो बजट है, जो कमाई है, उसमें हिंदू भी तो उतना ही शरीक है ना।
जी।
मतलब यहाँ कनाडा के बजट में, कनाडा की कमाई में, कनाडा के टैक्सेस के सिस्टम में चाहे किसी भी कम्युनिटी, किसी भी फेथ क्लब के लोग रहते हों, वो इक्वली बराबर समझे जाते हैं ना, चाहे वो कम टैक्स टैक्स देते हो अपनी आमदन के हिसाब से, चाहे ज़्यादा देते हो, मगर they all are contributors, they all are participants, they all are part of that system.
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल जी।
ठीक, ये तो बात ही करना हम आ, मतलब इन लोगों की हमाकत की।
एग्जैक्टली। हिमाकत है बिल्कुल।
ठीक, तो आपने कुलभूषण यादव से जोड़ा, लेकिन मैं आपको इन दोनों सूरतों की एक डिफरेंट सूरत भी दिखाता हूँ।
अच्छा, वो क्या?
मुझे ये लगता है कि शायद ये मंदिर बनने की कोई ना कोई राह निकालेंगे, दुनिया को ये बताएंगे देखा हम ना कहते थे कि कितनी मुखालफत हुई।
ताहिर भाई, आज आज के शो में मैं आपसे शर्त लगाने को तैयार हूँ।
जी
आप कहते हैं मंदिर बनेगा, मैं कहता हूँ नहीं बनेगा।
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा मंदिर बनेगा, मैं इस इम, मैं इस इम्कान की तरफ इशारा।
आप कह रहे हैं कि बनाएंगे लोग, मैं कहता हूँ नहीं, ये बनने ही नहीं पाएगा, यहाँ तक नौबत ही नहीं आएगी। क्योंकि देखें, जिस तरह ईद का चांद होता है ना, उसको हम एक मौलवी के हवाले कर देते हैं।
जी। राइट
अब ये मामला एक उलमा के हवाले कर दिया गया है। अब वहाँ के आलिम, फाजिल, मुल्ला, मौलवी, फ़कीह सब बैठेंगे और ये तय करेंगे कि पाकिस्तान का पैसा मंदिर जैसी जगह पर लगाना जायज़ है कि नहीं जायज़ है। और ये पाकिस्तान में अब कभी भी नहीं होगा। ये इतने ब्लैकमेल हैं, मुल्ला के हाथों आपको पता है ये ब्लैकमेल है।
जी।
ये कभी भी नहीं होगा। ये आज आज के प्रोग्राम में हम देख लेते हैं, अगर शर्त मेरी आपसे शर्त है।
नहीं, मैं मैं हर इसमें शर्त तो नहीं लगाऊंगा, मैं आपको दोनों रुख दिखा रहा हूँ।
हम्म।
एक तो चांस ये ज़्यादा है 55 परसेंट कि नहीं बनेगा, लेकिन 45 परसेंट मैं रफ आपको ये भी बता रहा हूँ कि ये जो आप जिन मुल्लाओं की इनकी बात कर रहे हैं ना, कि ये ये अब इंटरनेशनल प्रेशर पाकिस्तान पे इतना है कि मुल्ला उन पर उस प्रेशर में नहीं आते होते, लेकिन आर्मी एस्टेब्लिशमेंट उनको कहेगी, क्योंकि आर्मी के प्रेशर में ये लोग आते हैं, आर्मी की बात नहीं सुन ये सुनते हैं।
कि कि नहीं बनेगा। हाँ। हम्म। जी। जी। जी।
इम्कान ये है कि वो कहें कि जनाब ठीक है, ये बनने दें ताकि हम दुनिया को ज़रा बिल्कुल आई वॉश दें और कहें कि देखा हम ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है।
जी। आपकी इस बात में दम है, आपकी इस बात में दम है।
अच्छा, चूँकि वो जो ये जो करतारपुर का गुरुद्वारा था वो भी एक आई वॉश का ही सिलसिला था ना
मैं बताऊं आपकी बात में क्यों दम है, क्योंकि अगली पिछली जो ईद गुजरी है उस पर चांद नज़र नहीं आ रहा था, तो मौलाना साहब को एक मेजर जनरल साहब का फ़ोन गया और उन्होंने चांद दिखा दिया।
जी। हाँ नहीं, वो तो मेजर जनरल साहब खुद ही चांद होते हैं।
तो वो वो हाँ, तो वो चांद चंदा मामू थे, तो उन्होंने चांद दिखा दिया और वो ये मंदिर को भी दिखा देंगे।
हाँ वो तो
लेकिन फिर भी मेरा ये ये वो मानना है कि शायद नहीं बनेगा। और मैं अपने व्यूअर्स से जो इस वक्त देख रहे हैं उनसे भी कहूँगा कि नीचे कमेंट करके बताएं कि ताहिर साहब की बात सही साबित होगी कि बनेगा या Anis Farooqui की बात सही होगी कि नहीं बनेगा। आप लोग क्या सोचते हैं, कमेंट में आज हम पढ़ेंगे जाके देखते हैं।
जी, मैं ये भी समझता हूँ कि आप जो कह रहे हैं उसके 55 परसेंट चांसेस हैं, मैं जो कह रहा हूँ उसके भी 45 परसेंट चांसेस हैं, मतलब ज़ीरो चांसेस नहीं है।
अच्छा, ज़ीरो चांस नहीं
इसी तरह मैं कुलभूषण यादव की बात भी जोड़ता हूँ।
जी,
पाकिस्तान ने कहा कि कुलभूषण यादव ने रिव्यू पिटीशन के लिए कहा है कि उसको कोई ज़रूरत नहीं है, जिसका मतलब यह है कि वो ये कह रहा है कि मैं कसूरवार हूँ। ठीक, कुलभूषण यादव का ये कहना है बकौल पाकिस्तानी गवर्नमेंट के, पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस के मुताबिक, कि उन्होंने कहा जी कुलभूषण यादव ने कह दिया कि मुझे रिव्यू पिटीशन नहीं चाहिए, जिसका मतलब ये है कि हाँ आपने जो इल्ज़ाम लगाए हैं वो दुरुस्त हैं, आपने कहा जासूस हैं, मैं हूँ, ठीक है, अब मुझे माफ़ कीजिए, मर्सी पिटीशन है, अब वो यानी माफ़ी पर जाएगा।
यानी कि ये किसने कहा? बकौल पाकिस्तान जी, ठीक है, मैं हूँ, ठीक है, ठीक है,
और 45 परसेंट ये भी चांस है, क्योंकि इंटरनेशनल प्रेशर भी यहाँ पे बहुत है, बहुत है इंटरनेशनल प्रेशर पाकिस्तान, 45 परसेंट ये चांस है कि पाकिस्तान उनको भी छोड़ दे।
हम्म, अच्छा,
क्यों? वो भी आई वॉश है।
या कुलभूषण यादव को छोड़ दे,
45 परसेंट, मैं 55 नहीं कह रहा, नहीं नहीं, आप
क्योंकि यहाँ भी मैं आपसे डिसएग्री करूँगा, कभी भी नहीं छोड़ेगा।
आप मैं कह रहा हूं कि आप तो 55 परसेंट है, ठीक है, ये ये मैं मान रहा हूं, लेकिन ये ऐसा इम्कान कोई ज़ीरो परसेंट मेरे नज़दीक नहीं है। मेरे नज़दीक इस बात का भी 45 परसेंट चांस है।
मैं आपको बताऊं क्यों नहीं छोड़ेगा, मैं आप मैं आपको बता दूं।
जी।
उसकी वजह यह है कि आपने गौर किया होगा कि पाकिस्तान की तारीख़ अगर आप उठा के देख लें तो उनको हर पाकिस्तान के मसले के पीछे रॉ नज़र आती है। रॉ और रॉ के एजेंट, मतलब जो पाकिस्तान की सियासी क़यादत है वो भी रॉ की एजेंट है।
जी
पाकिस्तान के ये फ़लाना जो उनको पसंद नहीं आए वो रॉ का एजेंट हो जाता है, कभी नवाज शरीफ बन जाता है, कभी बुगटी बन जाता है, कभी AltafHussain बन जाता है।
ठीक है,
लेकिन आज तक वो एक रॉ का बंदा पाकिस्तान से पकड़ नहीं सके। वो ईरान से एक ताजिर को उठा के ले आया और उसको कहा कि ये रॉ का एजेंट है, अब उसको छोड़ेंगे तो ये भी इनकी बात कच्ची हो जाएगी इधर, तो छोड़ेंगे नहीं, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ।
नहीं नहीं छोड़ेंगे नहीं, नहीं नहीं छोड़ेंगे इस तरह नहीं, वो तो ये कहेंगे कि देखिए इसने मान लिया, कि मैं मैं तो हूँ।
हमने रहम की अपील के बुनियाद पे हाँ।
हमने हम बड़े रहम दिल लोग हैं। हम बलोचों पर रहम नहीं करते, सिंधियों पे नहीं करते, महाजनों पे नहीं करते, यहाँ हम रहम करेंगे, जो कि इंटरनेशनली दिखाएंगे कि हम बहुत ही रहम दिल लोग हैं।
हम्म। लेकिन हम यहाँ रहम करेंगे। हम्म। ठीक है।
और फिर हम भारत को बार बार कहेंगे, जैसे हमने चाहे एक दफ़ा अभिनंदन को पेश की थी, तो हम ये भी बार बार जताएंगे, सोशल मीडिया पे बार बार लिखा जाएगा कि हमने हम कितने रहम दिल लोग हैं।
जी जी। जी।
हमने कोट अन कोट जसूस को जो वाजिबुल कत्ल था हमने छोड़ दिया।
छोड़ दिया, हम्म हम्म।
पूरी दुनिया देख ले, अमेरिका देख ले कि हम कितने अच्छे बच्चे हैं, हम कितने रहमदिल लोग हैं।
हम्म। रहम हाँ हाँ ठीक है। फोर्टी फाइव परसेंट चांस है।
तो इस forty percent forty five percent इसका भी चांस है।
हाँ ये भी है। हाँ तो व्यूअर्स अगेन कुलभूषण यादव के बारे में आपकी क्या राय है, आप क्या कहते हैं?
<laughs> ठीक है
ताहिर भाई कह रहे हैं कि 45 परसेंट चांस है कि एक आई वॉश करने के लिए रहम दिल रियासत के बादशाह सलामत जो हैं वो उनको छोड़ देंगे और दुनिया में उनकी वाह हो जाएगी। क्या ऐसा होगा या ऐसा नहीं होगा? क्योंकि ये साबित करना है कि पाकिस्तान की हर फेलियर के पीछे, हर आ, साजिश के पीछे रॉ का एजेंट शामिल है और पाकिस्तान में भी रॉ के एजेंट हैं और कुलभूषण भी रॉ का एजेंट है। तो मेरा ये मानना है कि वो उसको नहीं छोड़ेंगे। आपका कमेंट का यहाँ इंतज़ार रहेगा। जो रिव्यू पिटिशन की बात की आपने, उसमें ये बात तो बकौल जो तर्जुमान फॉरेन अफेयर्स है वो कह रहे हैं, कुलभूषण थोड़ी कह रहा है। और हम कैसे मान लें कि कुलभूषण जो कि ऑलरेडी एक तन्हाई का शिकार है, ज़हनी अजियत से गुज़र रहा है, टॉर्चर में है, वो ये बात ना कहेगा जो कि आपके आपसे मनवाई जाए, तो वो तो कहेगा। अगर
कि भारत की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने आज भी कहा कि ये कुलभूषण यादव से जो मंसूब स्टेटमेंट दी जा रही है, ये इनफैक्ट उनकी अपनी स्टेटमेंट नहीं है, ये दबाव के नतीजा में वो ऐसी बात कर रहे हैं। और ये बात ठीक है,
ठीक है, मतलब ये हिंदुस्तान का ये कहना है और ये मेरे ख्याल में इसमें ज़्यादा सच्चाई है।
ये तो बात सच्ची है,
अंडरस्टूड बात है। वहाँ पे अगर आप जैसे आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में उठा लिए जाते हैं लोग, उसके बाद उनसे जो भी इकरार जुर्म करवा लिया जाए वो कर लेते हैं, तो ये तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है।
या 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 या
लेकिन और आपने जिक्र किया कि जैसे कि मंदिर के सिलसिले में फ़ौज का एक फ़ोन चला जाएगा या ईद का चांद के लिए फ़ौज का फ़ोन चला जाएगा, तो फ़ौज में सुना है कि कुछ नाराज़ लोग भी हैं, हल्के भी हैं और कुछ खुश हल्के भी हैं और अंदर ही अंदर कोई हलचल सी मची हुई है।
राइट राइट या
एक अभी ख़बर पिछले दिनों आई थी, इसकी तफसीलात में हम नहीं जाएंगे क्योंकि वो तस्दीक नहीं हो पाई, लेकिन आप क्या कहते हैं?
देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान की फ़ौज में अंदरूनी सतह पे जो रिवोल्ट हैं वो कई बार हो चुके हैं।
होते
कई रिवोल्ट्स की ख़बरें तो सामने आ चुकी हैं, कई की नहीं आई।
जी।
कई तरह के रिवोल्ट्स रहे हैं माजी में। ऐसे रिवोल्ट भी रहे कि कुछ ऐसे एक्सट्रीमिस्ट फौजी थे जिनका ये ख्याल था कि इस्लाम इस मुल्क में ठीक नहीं चल रहा।
अच्छा तो और आना चाहिए इस्लाम।
और ज़रा बेहतर होना चाहिए।
आँच तेज़ करो थोड़ी।
हाँ बिल्कुल उसामा बिन लादेन के स्टाइल का आना चाहिए।
अच्छा।
ये सिर्फ इनका ये कहना कि उसामा बिन लादेन शहीद है पार्लियामेंट में काफ़ी नहीं है। ये हाँ तो वो कहलवाया नहीं, वो खैर अब जो आपका वज़ीर आज़म है वो ख़ुद भी कोई कमाल का वज़ीर आज़म है, उसकी अपनी भी तो एक ट्रांसफॉर्मेशन हो चुकी हुई है ना।
लेकिन ये भी कहलवा दिया गया। असल में अभी पिछले दिनों आपको याद होगा पीआईए के पायलट्स का एक मसला आया था कि वो जाली लाइसेंस पे प्लेन चला रहे हैं, अट्ठाईस तीस पायलट जो हैं दुनिया भर में।
जी।
तो उसमें मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान में हर कोई ही पायलट है और वज़ीर आज़म जहाज़ है, वो ख़ुद ही जहाज़ बन जाते हैं शाम को, कुछ ना कुछ इस तरह का उनका वो होता है, आदतें उनकी बिगड़ी हुई ऐसी कि शाम को वो जहाज़ होते हैं।
जी। वज़ीर आज़म हाँ खुद ही खुद ही खुद हाँ उन हाँ पायलट भी तो वो इसी इसी तरह के होते हैं ना।
अच्छा, और उनको पायलट जो है वो वो भी जाली है,
हाँ वो भी वो भी पायलट जब आसमान को आसमान पे खुद ही तैरना शुरू हो जाते हैं, हाँ वो पायलट भी बन जाते हैं।
शाम को तैरते हैं ज़्यादातर। हाँ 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 हाँ
तो अब देखिए इस सारी सूरत हाल में कुलभूषण यादव और चाहे मंदिर का मामला हो, मंदिर बन भी सकता है 45 परसेंट चांसेस में मेरी ओपिनियन में, कुलभूषण यादव छूट भी सकते हैं।
हाँ। हम्म।
यानी ये इन्होंने तो यही साबित करना ना कि देखिए हर साजिश के पीछे रहा है, हर पाकिस्तान के मसले के पीछे रहा है, लेकिन देखिए हम हम कितने रहमदिल हैं, तो इस बात का इम्कान है।
यही मेरा पॉइंट था। लेकिन आपके ख्याल में ये जो फ़ौज का वो हल्का है जो कि नाराज़ है, क्या इसके पीछे ये सब कुछ वो करवा रहा है एक आईवाश के तौर पे, या दूसरा हल्का नाराज़ हो रहा है कि मंदिर कौन बनने दे रहा है, क्यों बनने दे रहा है और कुलभूषण को क्यों छोड़ा जा रहा है?
जी। नहीं नहीं देखिए ये ये ना तो मंदिर पे की की वजह से लोग हैं।
ठीक।
इस वक्त जो हम खबरें सुन रहे हैं, जो अंदरूनी इतलात आ रही हैं, ना ये कुलभूषण यादव के मसला पे हैं, ये ये बहुत छोटे मसले हैं उनके पॉइंट ऑफ।
जी। लेकिन पाकिस्तान की इतनी बड़ी फ़ौज, ताकतवर तरीन फ़ौज, नंबर वन फ़ौज, इस पे अगर आप अंदर ही अंदर जो है वो कमज़ोर हो रही है तो कश्मीर कैसे फ़तह होगा, ये कैसे आगे चलेंगे फिर?
नहीं नहीं कश्मीर तो खैर नहीं नहीं कश्मीर ने खैर क्या वो पंजाबी में कहते हैं खेदी मिट्टी पाकिस्तान बनना है, ठीक है ना, वो तो खैर भूल भाल जाएँ, अगर बनना होता तो वो सत्तर साल में कुछ ना कुछ तो उसकी सूरत बनी होती ना, वो तो इस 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 बहस में मैं फिर हम हम कभी जाएंगे।
कश्मीर बनेगा पाकिस्तान या नहीं बनेगा? ठीक है। हम्म। मतलब बड़े बड़े अजीब मज़ाहिया सी बात मैं आपको बताऊं कि ये कश्मीर बनेगा पाकिस्तान वाली बात वो लोग कर रहे हैं जो कि ख़ुद पाकिस्तान को आधा करके बैठे हुए हैं और आधा कश्मीर भी अब जा चुका है।
हाँ।
एडमिनिस्ट्रेटिव कश्मीर या ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है उस पर जो है वो अब उनकी गिरफ्त कमज़ोर होती जा रही है, अंदर से ये ख़ुद कमज़ोर हो रहे हैं, तो फिर ये कैसे मामला चलेंगे आगे?
या नहीं देखिए आपने आर्मी की बात की तो पाकिस्तान की आर्मी ने तो अपने हाथों से आधा पाकिस्तान को आया ना, अपने हाथों से सरेंडर किया।
जी जी एग्जैक्टली।
मैं ये समझता हूँ कि वो इंडिया की मेहरबानी थी या हमाकत थी कि इनके 93,000 इमीडिएटली वापस कर दिए।
हम्म। रहम दिली तो ये हुई ना फिर, रहम दिली तो ये हुई ना फिर।
ठीक है, वरना हाँ वरना वो नाइन्टी थ्री को वहीं पर रखते, फिर इनसे कुछ शराइत मनवाते। लेकिन इसमें रहम दिली से ज़्यादा मिस इंदिरा गांधी का अपना भी बहुत बड़ा ब्लंडर था, ठीक है, वो खैर अलग बहस है।
हम्म। नहीं, लेकिन आप देखें कि एक कप चाय पे अभिनंदन की जो ये मीडिया प्रोपेगेंडा चल रहा है, इनको शायद वो 93 लोग वो वो भी तो किसी के भाई थे, बाप थे, जो वापस किए हिंदुस्तान ने और वो देखें वो वो माएँ भी तो इंतज़ार कर रही थी ना, तो मैं तो उसको अच्छा जेस्चर समझता हूँ, लेकिन वो, वो कभी जताते नहीं है, आज भी नहीं जताते।
जी जी जी, मेरे अपने कज़न थे जी उसमें शामिल। हाँ, वो माएँ ज़रूर वो माएँ ज़रूर इंतज़ार कर रही थी। मेरे अपने कज़न अब ज़ाहिर आर्मी में थे, उनका यही काम था। एक एक मारे गए थे बांग्लादेश में, एक वापस आए बेचारे, तो वो अपनी ज़हनी हालत ही गवा बैठे थे, ठीक है।
जी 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 जी।
और ऐसे बेतहाशा वाक़यात।
मेरे मेरे खुद ताए जान थे, वो उनका उनके कान के करीब बम फटा था, फिर वो वहाँ रहे थे, फिर उनका रेडियो पे ऐलान हुआ था कि मुझे मालूम नहीं मेरा घर किधर है, तो उनको फिर वापस रेडियो से हमने पहचान के वापस लेकर आए थे।
हाँ, राइट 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 राइट,
तो ऐसी लातादाद कहानियाँ एक अभिनंदन की कहानी सुनाने वालों को सुनाने की ज़रूरत है, याद दिलाने की ज़रूरत है कि तिरानवे हज़ार सपूतों के को वापस भेजा था हिंदुस्तान ने।
बिल्कुल।
और लेकिन चले खैर, ये जो इमरान खान वाली अपने बात की जहाज़ बन जाते हैं, इस जहाज़ को भी माइनस करने की बातें हो रही हैं, कुछ सुनने में आ रही हैं।
मैं माइन
माइनस माइनस वन का ये चक्कर है कि हमारे बहुत से व्यूअर्स जो इंडिया में देख रहे हैं उनको शायद ये माइनस वन की तारीख़ नहीं मालूम, तो पहले तो हमें ये समझाएं कि माइनस वन का मतलब क्या होता है।
जी मैं माइनस वन पे बात भी करूंगा, उसको जोड़ूंगा भी, जो मैं एक अधूरी बात मैं समझ रहा हूँ रह रही है, वो है फ़ौज के अंदर ये जो रिवॉल्ट, ख़ास तौर पर इमरान खान के आने के बाद, माइनस वन से ही जुड़ी हुई बात है, चूँकि इमरान और बाजवा की एक जोड़ी है।
ज़रूर ज़रूर, ठीक है ठीक है, नेक्सस है,
ये जोड़ी जो इनिशियली थी, ये थी जो चाइना ग्रुप है पाकिस्तान की आर्मी के अंदर, उसके ऑपोजिट थी।
अच्छा।
ये कहने को, दिखाने को हाथी के दांत और खाने को और वाली बात होती है।
ठीक,
कहने को तो ये कहते हैं कि हम बड़े चीन के साथ हैं, इमरान भी कहते हैं, बाजवा भी कहते हैं, लेकिन दर हकीकत ये समझते हैं कि चीन का जो एक्सपेंशनिज्म का जो सिलसिला है और जो ये जो आ, सी सी पैक है, ये पाकिस्तान को बिल्कुल एनगल्फ कर लेगा, खा लेगा।
हम्म, एडवेंचर है, ठीक है।
ये उस स्कूल ऑफ थॉट के थे।
ठीक है।
फ़ौज का वो गिरोह जो इमरान को लाया वो स्कूल ऑफ थॉट से था।
ठीक है,
हुआ ये कि जो इतलात हैं, अमेरिकन्स, इन्होंने अमेरिकन्स को बहुत कन्विंस करने की कोशिश की, लेकिन अभी तक बात नहीं बन रही।
अच्छा,
इनको समझ नहीं आ रही कि हम किधर जाएं अब, चूँकि चाइनीज़ को भी पता है और फ़ौज में उस ग्रोह को भी पता है जो चाइनीज़ नवाज है, वो बड़ा स्ट्रांग ग्रुप है।
हाँ हाँ।
अच्छा,
लेकिन मसले है कि अमेरिका तो इस वक्त टोटल चाइना के जो है वो ख़िलाफ़ जा रहा है, वाशिंगटन से।
अमेरिका वो ख़िलाफ़ जा रहा है, लेकिन देखिए एक इसमें मैं थोड़ी सी पाकिस्तान आर्मी के अगर आप जूते में अपना पाँव डालें तो समझने की कोशिश करें कि पाकिस्तान आर्मी के पास कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म,
पाकिस्तान आर्मी नवाज शरीफ और जरदारी के ज़माने में ये बात तय है कि बहुत ज़्यादा चीन के साथ चली गई थी, ठीक है।
आगे चले गए, कमिटमेंट हो गई थी,
कमिटमेंट्स में उसमें बहुत ज़्यादा कारोबारी इंटरेस्ट भी थे, ब्यूरोक्रेसी के भी, आर्मी के भी और पॉलिटिशियंस के भी, तीनों के।
वही बिलियंस की इन्वेस्टमेंट थी। बिल्कुल।
चीन ने इन सबको कहा हुआ था कि इतने इतने पैसे मिलेंगे, इतना तुम खा लेना, इतना हम खा लेंगे, इतनी हमारी कंपनियां खा लेंगी।
हम्म। ठीक है।
तो वो जा जाल बिछ गया था।
और इतना हम इंटरेस्ट तुम पे डाल देंगे।
हाँ, इस पे फिर बाजवा एंड ये कंपनी आई कि नहीं, इससे हम किसी तरीके से बाहर निकलें।
हम्म।
अच्छा, ये बाहर निकल सकते थे अगर ये भारत को सही इंश्योरेंस देते, अमेरिका को सही इंश्योरेंस देते।
हम्म।
इस ग्रुप ने कभी सच्चा तो काम करना नहीं। इस ग्रुप से मुराद एक आर्मी के अंदर सारे ग्रुप्स ने, आर्मी के अंदर सारे ग्रुप्स ने बिट्रे भी करना है अमेरिकन को, इंडिया के साथ भी बदमाशी करनी है, तो कोई फिर इनका साथ भी क्या दे, ना अरबों के साथ इन्होंने सही से चलना है।
जी। जी। जी।
तो फिर इनकी वो बात नहीं बनी। तो अब वो रिवॉल्ट ये कोई नया नहीं है, कभी ये पॉलिटिकल हुआ था।
जी।
आपको याद होगा कुछ महीने पहले मौलाना फ़ज़लुर रहमान का एक था मार्च,
जी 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 उसको उसके पीछे एक ग्रुप था।
उसके पीछे वही ग्रुप था, ठीक है।
हम्म हम्म।
लेकिन वो जो कि मौलाना फ़ज़लुर रहमान खुद एक वो जैसे कहते हैं ना चिकने घड़े हैं, हाँ, वो तो वो वो फिर उस ग्रुप को पता चला कि भाई हम वो हासिल नहीं कर सकेंगे, तो उन्होंने उनको निकाल दिया।
मोहरा है वैसे होता है। हम्म।
तो ये वो चल रही है अंदर टेंशन।
अच्छा।
अब इसी टेंशन का सिरा मिला हुआ है माइनस वन के साथ, जो मैंने अर्ज माइनस वन की हिस्ट्री पाकिस्तान में आप जिन्ना साहब के ज़माने में देख लें, ठीक है, इवन लियाकत अली खान के माइनस किया, लियाकत अली खान को माइनस किया,
माइनस वन की हिस्ट्री क्या है? अच्छा। फातिमा जिन्ना को भी माइनस किया था। लियाकत अली खान जिन्ना साहब की एम्बुलेंस रास्ते में ख़राब हो गई थी, उनको माइनस कर दिया।
ठीक है। ये माइनस वन की हिस्ट्री पाकिस्तान बनने के साथ ही होती है कि
लेकिन ये सबसे ज़्यादा उरूज पे जब पहुंची, जब ये एटीज़ नाइन्टीज़ में एक कराची में एक एम क्यू एम का दौर आया और बातें शुरू हो गई कि अल्ताफ़ हुसैन माइनस अल्ताफ़ हुसैन।
जी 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 चूँकि अल्ताफ़ हुसैन मासेस के एक ट्रू लीडर थे और अभी भी हैं। अपनी पार्टी में जो मकबूलियत उन्होंने हासिल की आज तक किसी ने हासिल नहीं।
सर मैं एक बात बताऊं, मासेस की आपने लफ्ज़ यूज़ किया ना, मैं समझता हूँ मासेस से ज़्यादा मिडिल क्लास के लीडर थे और पाकिस्तान में आज तक मिडिल क्लास का लीडर कोई आया नहीं जिसने कि आंखों में आंखें डाल के गिरबान पकड़ के बात की हो कि फ़ौज का बजट के सवाल किया हो, वडीरों को चैलेंज किया हो, मरात याफ्ता, यानी कि जो पाकिस्तान का एक सिस्टम है उसको तोड़ा हो कि अब ये तो ये बात लोगों को पसंद नहीं आई, तो वहाँ से बात लफ्ज़ शुरू हुआ माइनस वन।
जी हाँ, वही जी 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 देखिए, अल्ताफ़ हुसैन साहब उस मिडिल क्लास के भी लीडर थे और और लोअर मिडिल क्लास के भी लीडर थे, पुअर क्लास के भी लीडर थे,
जी। स्टेटस को को तोड़ने की बात कर दी ना।
स्टेटस को, को तोड़ने की बात की करते थे। अभी मैंने पिछले दिनों मुझे बड़ी हैरत हुई, सलीम साफ़ी का एक मैंने कॉलम पढ़ा अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़, तो मैं मैंने उसको बगौर पढ़ा, मैं सोचने मजबूर हुआ कि वो मेरा ख्याल था कि वो थोड़े से कोई रैशनल हो रहे हैं, फिर वही अल्लाह रसूल पे कि जी अल्लाह ने उनको ये दिन दिखाने थे अल्ताफ़ हुसैन को, और वो इसलिए उनको ज़िंदा रखा कि वो इतनी ये रसवाई का ज़माना देखे।
जी। जी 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 जी
अच्छा, मुझे ये क्या रसवाई हुई?
जी।
अल्ताफ़ हुसैन ने भरपूर तरीके से सेलिब्रेट किया, भरपूर तरीके से रूल किया, डायरेक्ट भी और इन इनडायरेक्ट भी।
बिल्कुल।
और आज की जो सिचुएशन है, उन्होंने खुद ही इस उस सियासत से अपने आप को अलग किया ना, क्योंकि उन्होंने देखा कि ये वाली सियासत जो मैं करना चाहता हूँ वो नहीं चल सकती, जो अवाम की आवाज़ की सियासत है ये नहीं हो सकती, तो ये वाली जो सियासत है ये तो मैं नहीं करूँगा, मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ तो नहीं बैठूंगा ना जाके।
जी। जी। या दू, दूसरे या, या दूसरे लफ्ज़ों में ये कह दें कि उन्होंने सरेंडर करने से इनकार कर दिया।
सरेंडर करने से इन, इन, इनका
मैंने मैं सरेंडर नहीं करूंगा, मैं रिश्वत नहीं लूंगा।
तो वो तो और सुरखरू हो गए, वो तो और सुरखरू हो गए ना कि अपने जीते जी उन्होंने जो उन पर अगर कोई इल्ज़ाम ये भी लगाता था, कोई ऐसे भी थे कि जी अल्ताफ़ भाई अंदर से मिले हुए हैं, कोई ऐसे भी लोग थे ना, तो उन्होंने भी अपनी आंखों से देख लिया
जी। हम्म। जी जी जी। और मज़े की बात यह कि वही उसी उसी फौज उसी फौज के ग्रुप, वो जो आप ग्रुपों की बात कर रहे हैं, वही ग्रुप वाले जो हैं ब्रीफ केस लेके जब आए, उनको भी नाकाम मुँह जो देखना पड़ा और वो वापस चले गए बगैर पैसे दिए।
कि वो अपनी जी जी बिल्कुल। अच्छा, वो ये मैं यही कह रहा हूँ कि वो जो कहते थे कि अल्ताफ़ हुसैन शायद मिले हुए हैं, उन पर भी ये बात साबित होगी कि वो नहीं मिले हुए। देखिए, एक जर्नलिस्ट होने के नाते मैं ये समझता हूँ कि कराची में की सियासत और बल्कि पूरे पाकिस्तान की सियासत ये बड़ी मैसी है, और उस मैसी सियासत में सारे डिसीजन चाहे अल्ताफ़ भाई की तरफ से हों, चाहे किसी भी सियासी पार्टी की तरफ से हों, वो सौ फीसद ठीक नहीं बैठे, इसलिए कि वो बहुत सारा तो उनके हाथ में ही नहीं था।
जी।
जो उनके चमचे या उनके स्पोक्स पर्सन होते थे वो सारा मैस करते थे।
जी जी जी।
तो खैर वो माइनस वन पे माइनस वन का जो मामला है, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को कत्ल किया, AltafHussain को मुल्क बदर होने पर मजबूर किया।
जी। जी।
एक तरह से नवाज शरीफ भी मुल्क बदर ही हैं इस इस वक्त, ठीक है।
जी। बुगटी को माइनस किया।
बुगटी को माइनस किया, बेनज़ीर भुट्टो को माइनस किया, ठीक है।
जी।
मतलब अब कौन बचा? आप देखिए एएनपी के कैसे कैसे लीडर थे, जिन जिन को माइनस करना था वो माइनस करते चले गए।
हम्म। जी जी।
अब उसी तारीख में अगर ये आते हैं आपके इमरान खान, तो कोई कोई मसला नहीं है, ठीक है, क्योंकि इमरान खान की पार्टी के अंदर बहुत सारी फूट पड़ी हुई है।
कोई कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। हम्म। हम्म।
अब जो एस्टेब्लिशमेंट जो उनको लाई थी उनको पता चल गया कि भाई ये हमारा स्पोक्स पर्सन तो बहुत अच्छा है, इससे ज़्यादा हमारी हाँ से हाँ मिलाने वाला आज तक कोई नहीं आया, जुनेजो तक कोई नहीं आया, हाँ, लेकिन डिलीवर कुछ नहीं किया।
जी। नहीं, द बेस्ट पर्सन डिलीवर नहीं किया।
अब वो क्या करें? अब डिलीवर करने के लिए अब जो है वो वो दूसरा मिस्टर तरीन जो है वो अलग हो गए, शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो अंदर ही अंदर वज़ीर आज़म बनने की ख्वाहिश रखते हैं, क्योंकि वहाँ पे तो मतलब एक मैं बड़ा ही क्रूअल वर्ड यूज़ करूँगा, चलिए इन पे ना अप्लाई कीजिए, वैसे मैं यूज़ करता हूँ।
जी। जी।
हमारे उस बैक होम के या साउथ एशियन कल्चर में कहते हैं कुत्ता कुत्ते का बैरी है, तो ये सारे एक दूसरे के बैरी हैं, ठीक है।
ठीक है, ठीक है। आपस में ही जी, अपने अपने मफाद के लिए अपनी अपनी जंग लड़ रहे हैं।
अपने वो मतलब ये तो अपने बाप के नहीं है,
हम्म हम्म हम्म। वो कहते हैं, अमेरिकन जनरल ने कहा था ना कि ये तो अपनी माँ को भी डॉलरों के बस भेज दें।
ठीक है। तो अब वो शाह महमूद कुरैशी जो सबसे ज़्यादा लॉयल नज़र आते हैं, अंदर से उनके मन में लड्डू फूट रहे हैं कि अगर ये माइनस वन ये हो जाए तो मेरी मेरी बारी है।
तो फिर मेरी बारी।
लेकिन जहांगीर तरीन जो हैं वो उस ग्रुप के ख़िलाफ़ हैं। अब जहांगीर तरीन के भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, तो एस्टेब्लिशमेंट ने ये सारे मोहरे अपने हाथ में रखे होते हैं।
जी। ठीक ठीक।
ये बात अलबत्ता तय है कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी बहुत बुरी तरह नीचे आई है, उसके अपने चाहने वालों में, उसकी अपनी पार्टी के अंदर भी।
जी। जी।
आ, आप देख लीजिए इस वक्त नवाज शरीफ मुल्क से बाहर है, कुछ डिलीवर भी नहीं कर सके चूँकि उन पर बहुत पाबंदियाँ नहीं, लेकिन उनकी पार्टी के लोग उनके लिए यूनाइटेड हैं।
ठीक ठीक ठीक।
ऐसा हालांकि वो बिल्कुल इस वक्त पार्टी को फ़ायदा देने की पोजीशन में नहीं है,
जी।
ना वो पाकिस्तान में मौजूद है। पाकिस्तान जब वो मौजूद भी थे तो जेल में थे या अस्पताल में थे या, या घर में थे, तो उनको बिल्कुल बेबस किया हुआ था।
जी। लेकिन एक एक चीज़ बड़ी अच्छी हुई मुस्लिम लीग नून के हवाले से कहूँगा कि वो पार्टी इंटैक्ट रही, पार्टी इंटैक्ट है और ग्राउंड पे अभी भी उसकी गिरफ्त है।
जी इंटैक्ट, एब्सोल्युटली
आज इलेक्शन हो, आज फिर वो स्वीप कर जाएंगे, इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना।
एब्सोल्युटली करेक्ट। इसमें कोई कोई जो उनके स्वीप करने के अगर चांसेस कम थे तो अब इनकी नलायकियों की वजह से इतने बढ़ गए हैं कि पंजाब पूरे का पूरा तो पक्का ही उनके हाथ में है।
अब बढ़ गए जी, ठीक है ना। और ये बात फ़ौज के उस ग्रुप को भी मालूम है।
एब्सोल्युटली
और जहांगीर तरीन का लंदन जाके बैठ जाना एक बहुत बड़ा इशारा है कि आने वाले दिनों में ये जो माइनस वन का अब इन्होंने टेस्ट, लिटमस टेस्ट डाला है, ये देखा जा रहा है कि इमरान खान जो एक लंगड़ा घोड़ा था जिस पे इन्होंने पैसे लगा दिए थे वो तो फेल हो गया, इन्होंने तो बुरी तरह फ्लॉप किया।
राइट।
Let's bring, क्योंकि देखिए कंट्री का भी एक वो होता है ना कि आपको
हाँ नहीं नहीं वो आप आफ्टर ऑल पैसे होंगे तो फौज चलेगी ना,
प्रॉस्पेरिटी होगी, बजट होगा तो फौज चलेगी।
बिल्कुल।
और फौज को ने कहा कि ये तो हम, हम हमारी भी लुटिया डुबो देगा कल को, तो इसलिए अब ये माइनस वन की बातें हो रही हैं। आ, मैं इसको जोड़ूंगा थोड़ा सा, अब हम वापस चाहेंगे जब आपने अल्ताफ़ हुसैन साहब की बात की थी कराची के हवाले से कि जो जो बातें, जो जो इल्ज़ाम उन पर लगते रहे वो सारे के सारे गलत साबित होते रहे।
जी।
एक जे I T I आपने देखा आ, अभी हालिया दिनों में, मैं इस पर बहुत जल्दी मुख्तसर सी बात करूँगा कि जे I T को ये बताया गया कि जो लियारी गैंग वॉर था, जो उज़ैर बलोच और ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा, कादिर पटेल ने जे I T लहराई थी और अली ज़ैदी ने, वो जे I T तो ये साबित करती है कि ये सब के सब एतराफ़ जुर्म, इकरार जुर्म और इकबाल जुर्म करके इनको आज लटका देना चाहिए था, जबकि ये आज भी आज़ाद घूम रहे हैं और मुल्क बदर अल्ताफ़ हुसैन होते हैं और एम क्यू एम होती है और एम क्यू एम पर इल्ज़ाम लगता है।
जी।
तो ये जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने जो जो कि जिसमें I S I, M I और दीगर इदारे शामिल होते हैं, उनकी साइन भी हैं, जो पीपल्स पार्टी लहरा रही है उस पर साइन नहीं है। यानी कि आप देखें कितना बड़ा आई वॉश किया जा रहा है, इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए ये आ, सब कुछ ड्रामे ही चल रहे हैं पाकिस्तान में।
ड्रामे।
Unfortunately for the past 72 years हम मुख्तलिफ़ तरह के ड्रामे ही देख रहे हैं और उसके नतीजे में आई वॉश होता है, उसके नतीजे में एक पब्लिक कंजम्पशन की खातिर नैरेटिव क्रिएट किया जाता है, उस नैरेटिव को क्रिएट करने के लिए ग्राउंड्स बनाई जाती हैं।
ठीक है। हम्म हम्म हम्म।
और ये जो सारी की सारी सूरत हाल है, जे I T की बात हो और लियारी गैंग का आपने जिक्र कर रहे हैं, कराची ख़ास तौर पर एक बैटल फील्ड रही, एस्टैब्लिशमेंट वर्सेस डिफरेंट गिरोह की
एग्जैक्टली और नॉट ओनली दैट, चूँकि वहाँ के रिसोर्सेज हैं, उधर का फंड है, उधर का बजट है, उधर की कारोबार है, तो उस उसकी एक जंग रही है हमेशा।
रिसोर्सेज। देखिए पाकिस्तान में डिफरेंट बैटल फील्ड्स हैं। पंजाब कभी बैटल फील्ड नहीं बना, इसलिए कि पंजाब से ही एस्टैब्लिशमेंट है।
हम्म। जी।
अब ये लड़ाई नवाज शरीफ की, मुस्लिम लीग की चल रही है पंजाबियों पंजाबी आर्मी के साथ, तो आप ये देखेंगे कि वहाँ बैटल फील्ड नहीं बन रही,
जी। अच्छा, सही।
ठीक है। वो इसकी वजह ये है कि कोई ना कोई वो अंदर ही अंदर ना डील हो जाती है।
अच्छा, बैटल फील्ड की आपने जिक्र कर दिया तो बैटल पे मुझे याद आ रहा है कि एक बलोची बलोच काफ़ी अरसे से जी।
मैं वही वही उधर ही आ रहा था कि पश, ये पश्तून बेल्ट बैटल फील्ड है, ये और तरह की बैटल फील्ड है, ये टेररिज्म के कारोबार के लिए ये ये बेचारे उस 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 आग में झोंके गए।
जी। जी। ठीक है।
बलोच चूँकि इंडिपेंडेंस मांग रहे हैं एक लंबे समय से, तो ये बैटल फील्ड है, चूँकि बलोचिस्तान में बहुत सारे रिसोर्सेज हैं और अब सी पैक की वजह से, चाइना के आ जाने की वजह से अब पाकिस्तान के लिए तो मुमकिन ही नहीं है कि बलोच रेजिस्टेंस को वो थोड़ी सी भी इजाज़त दें।
हम्म। जी। हम्म। इजाज़त दें,
वो अगर अलग बात है कि इनकी इजाज़त की उन्हें ज़रूरत नहीं है, वो अपनी जो कार्रवाइयाँ करते रहते हैं।
नहीं। हम्म।
वो इधर जो है बैटल फील्ड ज़रा ज़्यादा आसान थी कराची में, क्योंकि कराची में सारे ग्रुप्स बैठे हुए थे और इन सब को आपस में लड़ा देते थे, बलोचों को, पश्तूनों को, पंजाबियों को, महाजरों को, सराइकियों को, सिंधियों को, सबकी आपस में ना लड़ाई करवा देते थे।
जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
वो बहुत आसान था।
बहुत ईजी था,
बलोचिस्तान में ये वाली ये वाली लड़ाई मुमकिन नहीं थी, पश्तून <laughs> बेल्ट में ये वाली लड़ाई मुमकिन नहीं थी, इंटीरियर सिंध में भी ये वाली जो थी ना वो वो मुमकिन नहीं थी।
नहीं हो सकता क्योंकि वो एक कौम थी। हम्म हम्म। ठीक ठीक।
लेकिन कराची में ये मुमकिन था कि सारी कौमियतें बैठी हुई थी, सबको आपस में लड़ाते रहो।
सबको मारो, और ये काफ़ी कामयाबी से किया इन्होंने।
काफ़ी कामयाबी से किया, अब तक कामयाबी से हो रहा है
लेकिन इसके पीछे जो हाथ था, जैसे ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा, ये लोग इस्टेब्लिशमेंट के जो मोहरे थे सो कॉल्ड, इन्होंने असला भी बांटा, ये तस्लीम भी हुई बात, लोगों को मारा भी।
जी, ऑफ कोर्स जी।
मैं ये सवाल करता हूँ कि जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो ऑपरेशन दर ऑपरेशन करती है सारी कौमियतों पे, ये पीपल्स पार्टी के इन गुंडों के ख़िलाफ़ क्यों नहीं इन्होंने किया? इसकी इस, इस पर भी तो एक्शन होना चाहिए, इनको भी तो लटकाना चाहिए था उल्टा
देखिए, पीपल्स पार्टी जो सिंध में मैस कर रही है, ख़ास तौर पर बेन बेनज़ीर की शहादत के बाद, ठीक है ना, उससे पहले भी मैस रहा है किसी न किसी तरह से, लेकिन बेनज़ीर की शहादत के बाद मैस बड़ा खौफनाक है।
के बाद से। हम्म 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 हम्म
और वो एक तो ये था कि एम क्यू एम, यानी जब एम क्यू एम की बात होती तो एक ही एम क्यू एम है, बाकी तो सब जो पाकिस्तानी टोले हैं वो तो सब फ्रॉड है।
जी, ऑफ कोर्स, या
एक तो एम क्यू एम को दीवार से लगाना था, लेकिन एम क्यू एम दीवार से नहीं लग सकी।
हम्म। ठीक।
अपेरेंटली लगता है कि दीवार से लगी हुई है, इसलिए कि लीडर उनके मेन बाहर बैठे हुए हैं, अल्ताफ़ भाई भी और उनके जो बहुत करीब चाहने वाले हैं वो भी, लेकिन जनता साथ है, अवाम साथ है।
हम्म।
फिर ऊपर से ये जो अब उनका जो सिंधियों के साथ जो नेशनलिस्ट सिंधी है उनके साथ जो चल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, पीपल्स पार्टी जो है वो चूँकि सिंधी कार्ड खेलती है, पीपल्स पार्टी की बुनियाद भी सिंध से है, सिंध का एलिमेंट भी काफ़ी है उन उस उसमें, तो वो कभी भी पावर शेयरिंग पर बिलीव नहीं करते, क्योंकि उनके लिए मजबूरन ठीक है वो बनी है, कोलिशन गवर्नमेंट्स बनी है एमक्यूएम के साथ, मुतअद्दिद बार बनी है,
नहीं करते। ज़ाहिर है वो एक सिनेरियो था वहाँ का, नहीं बन सकती थी, ज़ाहिर है नंबर गेम था वो तो सारा,
तो मतलब बन ही नहीं सकती, गवर्नमेंट ही नहीं बन सकती थी, तो गवर्नमेंट तो चलानी होती है, गवर्नमेंट तो चलानी होती है, तो ठीक है ना, गवर्नमेंट में तो एक, एक ख़ास नंबर चाहिए होते हैं।
नंबर गेम था ना वो तो।
अच्छा, फिर गवर्नमेंट बनाने के अलावा भी जब मार्शल लॉएँ भी आती हैं या जब सेमी सेमी मार्शल लॉएँ भी आती रही, तब भी ना तो आप महाजनों को कहीं फेंक सकते हैं, ना सिंधियों को फेंक सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
सोल्यूशन तो यही था कि दोनों एक दूसरे के साथ चलें और सिंध के हकूक़ की बात करें। यही बात AltafHussain साहब पहले भी कर रहे थे, अब वो बरमला इजहार कर रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि जब हम सिंधु देश की बात होगी तो वो सिंधु देश की बात में सिर्फ महाजर की बात नहीं होगी, सिंधियों की बात होगी, और हम भी सिंधी हैं, जैसे हम कैनेडियन हैं, आप और मैं कैनेडियन हैं, क्योंकि ना हमारा पहला इंटरेस्ट कनाडा है।
पूरे सिंध के, जी जी, अच्छा, एग्जैक्टली, ठीक है, ठीक है। क्योंकि इस इस बात से उन लोगों को हौसला मिला है जो कि सिंध के लोग हैं, सिंधी बोलते हैं, हारी, किसान, मज़दूर, आम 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 सिंधी जो कि वडेरे के जबर में, उसकी निजी जेलों में उनके कोड़े खा रहा है, उनकी औरतों को वो उठा के ले जाते हैं और ताकों में बंद कर देते हैं।
या
तो अब उसको भी आवाज़ मिली, उसको भी हौसला मिला, सिंध के लोगों को भी होश आया, सिंध के लोग भी शामिल हुए, तो सिंधु देश का एक लफ्ज़ उभरा और उसकी क़यादत जो सिंध के लीडर्स हैं और AltafHussain साहब को उन्होंने सरबराह जो है वो ऐलान किया।
राइट, या
लेकिन मैं ये मेरा ये सवाल है कि बलोच हों या सिंधु देश की बात हो, क्या ये आज़ादियाँ इतना आसान है जो ये आज़ादी की बात करते हैं? मैं तो इसको आपसे जानना चाहूँगा कि क्या कहना है,
देखिए, आज़ादी की बात तो कर सकते हैं, ये इनका डेमोक्रेटिक हक है, लेकिन आसान कितना है?
हम्म। क्योंकि मेरा सवाल ये होता है कि कौन साथ खड़ा है फिर इनके दुनिया में?
हाँ, देखिए, दुनिया में कोई साथ तभी खड़ा होगा कि जब आप अपनी पोजीशन बताएंगे,
एग्जैक्टली, और पोजीशन अंदर से आएगी।
ठीक है। पोजीशन इन्होंने बता दी कि भाई हम अब अपनी आज़ादी चाहते हैं, ठीक है।
हाँ।
वो जैसे ऐसे ही होता है कि आपने किसी प्लाजा में कोई दुकान खोलेंगे तो आपके फॉलोअर्स आएंगे ना, तो इन्होंने अपनी पोजीशन बता दी कि भाई ये है हमारी पोजीशन, हम इस फेडरेशन में नहीं रह सकते।
हम्म। बिजनेस प्लान दिया आपने, हाँ।
अब कौन इनके साथ खड़ा है? ऑफ कोर्स इनकी अपनी जनता या इनके अपने चाहने वाले लोग तो हैं, लेकिन वो बेबस हैं, उनके पास वसाइल नहीं है।
हम्म।
और जो बैनुल अक़वामी धारा है उसमें देखिए अब चीन के मफादात भी हैं। चीन अगरचे पाकिस्तान को अपने तौर पर हड़प करना चाहेगा, ख़ास तौर पर वो हिस्से पाकिस्तान के जहाँ पर उसके ये इन्वेस्टमेंट हुई हुई है,
हम्म।
लेकिन ऐसा अमेरिका तो नहीं करने देगा, चूँकि अमेरिका के मफाद में नहीं है, इंडिया के मफाद में नहीं है, ऑस्ट्रेलिया के मफाद में नहीं है।
बिल्कुल नहीं करना। यही यही बात मैं अभी इससे पहले आपसे जोड़ना चाह रहा था कि जो वाशिंगटन ने एक ट्वीट की और चाइना के ख़िलाफ़ ट्वीट की, जो कि चाइना हिंदुस्तान के एक इलाके में अपनी कार्रवाई कर रहा है, तो और उस पर अब वो ज़ाहिर है वो रिट्रीट भी हो गई है, पसपाई हो गई है, वहाँ से बाहर भी निकल गए। तो उस दबाव, जो आलमी दबाव बढ़ा है इस ख़ित्ते में, अमेरिका का भी, फिर हिंदुस्तान का अपने एक सुपर पावर की हैसियत से, जो चीन की जो पसपाई हो रही है, सी पैक को तो हम साइड में रखते हैं अभी, ये बताएं कि चीन की जो रिट्रीट है इसको आप कैसे देख रहे हैं?
जी जी।
जो लोग पाकिस्तान में शादियाने बजा रहे थे, खुशियाँ मना रहे थे, भंगड़े डाल रहे थे, अब उनको वो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाने को क्या बोलें कि वो चीन तो वापस निकल गया।
चीन की इस पसपाई में अमेरिका अमेरिका तो बहुत बाद में आते हैं, असल जो क्रेडिट है वो भारत के जवानों को, भारत की आर्मी को जाता है। ठीक है, क्योंकि वही बात है, पोजीशन लेने वाली बात होती है।
हम्म।
अगर मैं अपने मौक़िफ़ पर नहीं डटूंगा तो आप मेरा साथ कैसे देंगे?
कैसे देंगे? हाँ ठीक है,
ठीक है, आप भी अपने काम में काम में जुटे रहेंगे, फिर आपका ख्याल ही नहीं आएगा। भारत ने कहा हमें दुनिया की परवाह नहीं है, अमेरिका क्या सोचता है। ये जो गलवान वैली की जो लाइन ऑफ एक्शन, वो जो एक्शन कंट्रोल है, L A सी है, actual control sorry जो है, वो डिमार्केशन ही नहीं है लाइन का एग्जैक्ट क्या है, एक रफ सा है कि भाई ये एरिया है, एक दरिया गुजरता है, ये वैली है, ये तो बस ये है जी, कोई एग्जैक्ट इंच बाई इंच नहीं।
जी, line of actual control, जी। हम्म। जी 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 जी, उसको मैं कहता हूँ वर्चुअल लाइन।
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, कोई इंच बाई इंच तो नहीं है। जब वो उसमें उन्होंने आगे घुसने की कोशिश की, अब इंडिया की अपोजिशन पार्टियां करी वो घुसाए थे, यानी वो वही बात है कि जी कौवा काला है या सफ़ेद है, कहता जी वो सफ़ेद है, भाई वो कितना घुसे थे, वो लाइन तो तय ही नहीं है।
जी, जी। जी,
वो तो आज जैसे आपने कहा वर्चुअल है, एक एक एक्चुअल है, ठीक है ना,
और पेट्रोलिंग हो रही है, पेट्रोलिंग, मैं तो इसको कहता हूँ पेट्रोलिंग, पेट्रोलिंग हो रही है, बकरी कभी घास खाने उधर निकल गई, कभी वापस आ गई,
मतलब सिर्फ सिर्फ इतना ही है, ठीक है ना।
इतना ही है,
तो उस सारे सूरत हाल में उन वो कुछ जब इन्वेसिव नज़र आए, यूं है भारत की आर्मी को, हाँ कि भाई ये अब ना इन्वेसिव हैं, ये आना चाहते हैं, उन्होंने कहा तुम नहीं आ सकते, ठीक है।
थोड़ा सा ऑर्गेनाइज नजर आए, वहीं रोक दिया।
तो उन्होंने उनको रोका, तो उन्होंने डंडे वंडे और वो लोहे की रॉडें लाए हुए थे, जो बैक स्टैबिंग है, जो ट्रीटी के ख़िलाफ़ था, कील लगे हुए थे, जो जो इन्फॉर्मेशन आई है, उन्होंने जब वो किया तो उससे भारत के एक कर्नल और भी उनके उनके समेत उन्नीस और बल्कि बीस टोटल लोग जो खबरें हैं, इतलात हैं, वो वहाँ पे शहीद होते हैं।
जी। जी।
अब ये भी रिटेलिएट करते हैं। तो डिफरेंट खबरें हैं। अमेरिकन थिंक टैंक्स ही बताती हैं कि चाइनीज़ भी 35 से लेके कोई 56 तक के करीब उसमें मारे गए।
जी। जी, मैं कल एक शो में था मेजर गौरव आर्या के साथ, तो उन्होंने बताया कि आप गिनती नहीं गिनती नहीं कर सकते क्योंकि चाइनीज़ का प्रोपेगेंडा बड़ा मजबूत होता है ना, वो खबर बाहर नहीं आने देते।
जी जी। ऑफ कोर्स हाँ हाँ।
वो कहेंगे आप गिनती नहीं गिनती नहीं कर सकते कि कितनी डेड बॉडीज़ चाइनीज़ ने उठाई हैं वहाँ से, और वो दुनिया में कहीं नज़र नहीं आती, कहीं बात नहीं होती। तो मसला ये नहीं कि किसकी डेड बॉडीज़ ज़्यादा हैं, किसकी कम है, मसला ये है कि क्या वहाँ पे विल थी करने की या अनइंटेंशनली हो गया, और क्या अब वो वापस चले गए।
बिल्कुल।
तो इस छोटी सी छोटी सी एक बैटल फील्ड को जिस तरह से ब्लो करके पाकिस्तान में जश्न बनाने शुरू हो गए थे, वो उनकी पसपाई हुई है, मैं ये समझता हूँ। इंडिया चाइना की नहीं हुई है। ताहिर भाई, आ, मेरे ख्याल में आज इतना ही करते हैं। व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया, और व्यूअर्स आपकी राय, आपके कमेंट आज के प्रोग्राम के टॉपिक बाय टॉपिक दीजिएगा ज़रूर, क्योंकि मैं और ताहिर भाई उसको बड़ी दिलचस्पी से पढ़ते हैं। हम जवाब तो नहीं दे पाएंगे लेकिन पढ़ते हैं, क्योंकि उससे हमें हौसला भी मिलता है और हमें आने वाले प्रोग्राम के लिए मैटर भी मिलता है, ताकि जो आप चाहते हैं देखना, सुनना, जिस पे हम बात करें और आपको अच्छा लगे और वो फैक्ट्स हम आप तक पहुंचाएं। तो stay tuned, keep watching Prime Time with Anis Farooqui. आज के लिए इतना ही काफ़ी। Have a great evening.